डिस्क सभी लोग जानते है कि लॉंग एक प्रकार का मसाला है इस मसाले का इस्तिमाल खाने में किया जाता है अगर डेली लॉंग को अलग-अलग तरीके से खाएं तो इससे आपको कई तरह की बीमारियों में बहुत फायदा मिलेगा आज हम आपको लॉंग खाने से दूर होन वाली उन बीमारियों के बारे में बता रहे हैं जिनसे शायद आप जानते भी नहीं होंगे लॉंग को मुह में रख कर उसका रुपेच चूसने से खासी खत्म होती है जब तक मुह में लॉंग रहती है तब तक खासी बंद ही रहती है लॉंग को मुह में रख कर चूसने से मुव और श्वास की बदभू दूर हो जाती है लॉंग के तेल की कुछ बुंदे किसी स्वच कपडे के टुकडे पर टपका कर उस कपडे को बार-बार सुंगने से जुकाम की समस्या ठीक हो जाता है साथ ही नाग भी बंद नहीं होती है और नाग अगर बंद हो तो खुल जाती है लॉंग को पानी के साथ पीस कर एक सौ ग्राम पानी में मिला कर चानकर मिश्री मिला कर पिने से फ्रद्र की जलन विकृती दूर होती है पेट में जलन होना बंद हो जाती है लॉंग को पानी के साथ पीस कर हलके गर्म पानी में मिला कर पिने से जीमा चलना बंद हो जाता है और ज्यादा प्यास लगना भी बंद हो जाती है लॉंग और बकरी के दूद में घीस कर नेत्रों में काजल की तरह लगाने से रतंधी रोग ठीक हो जाता है लॉंग और चिरायता दोनों बराबर मात्रा में पानी के साथ पीस कर पिलाने से बकार खत्म हो जाता है